भारत एक में एक ब्रिटेन का डोमिनियन बना और 1950 में एक गणतंत्र बन गया। लेकिन ब्रिटिश राजा किंग जॉर्ज पंचम की प्रतिमा 1968 तक राजपथ, शायद भारत की सबसे महत्वपूर्ण सड़क, के सामने इंडिया गेट पर बनी रही। एक के पहले इंडिया गेट पर ब्रिटिश राजा की मूर्ति। चित्र स्रोत विकिपीडिया। 26 जनवरी 1950 तक ब्रिटिश सम्राट भारत का रहा था, लेकिन इंडिया गेट से एक ब्रिटिश राजा की मूर्ति को हटाने में 18 साल का लंबा समय क्यों लगा? इसके कई कारण हो सकते हैं। नेहरू जी ब्रिटिश काल से निरंतरता चाहते थे, इसलिए नेहरू जी ने 1950 तक एक ब्रिटिश सेना प्रमुख, एक तक एक ब्रिटिश वायुसेना प्रमुख और एक हज़ार नौ सौ अड़सठ तक एक ब्रिटिश नौसेना प्रमुख रखा। यहाँ तक कि भारतीय खुफिया विभाग भी एक हज़ार नौ सौ अड़सठ तक ब्रिटिश खुफिया विभाग को एक साप्ताहिक रिपोर्ट भेज रहा था। ऐसे बहुत से उदाहरण मिलते हैं जिसमें बहुत से अंग्रेज़ अफसर आज़ादी के एक ही साल बाद भी भारत में काम करते रहे। भारत दुनिया के उन गिने चुने देशों में से एक था जिसने आज़ादी हासिल करने के बाद भी आज़ादी से पहले लगभग एक जैसी व्यवस्था और वही लोगों को रखा था। वे सभी भारतीय अधिकारी जिन्होंने भारतीयों को यातना देने मारने के लिए अंग्रेज़ों के साथ सहयोग किया, वे उच्च पदों पर बने रहे। उदाहरण के लिए, भारत सरकार जलियांवाला बाग हत्याकांड में भारतीयों पर गोलियाँ चलाने वाले भारतीय सैनिकों और जेल में भारतीय स्वतंत्रता सेनानियों को प्रताड़ित करने वाले पुलिसकर्मी को वेतन पेंशन देते रहे। अधिकांश देश उन लोगों को जो आक्रमणकारियों पर राज करने में सहयोग करते हैं, को दंड देते हैं। यहाँ तक कि पश्चिमी यूरोप, फ्रांस, नीदरलैंड, बेल्जियम जैसे विकसित देशों ने भी दूसरे विश्व युद्ध के बाद नाजी सहयोगियों को दंडित किया था। कम से कम भारत सरकार को ब्रिटिश काल में भारतीयों से क्रूरता से पेश आने वाले अधिकारियों को तो नौकरी से निकलना चाहिए था। गणतंत्र बनने के बाद भारत ब्रिटिश राष्ट्रमंडल में बना रहा। आज कॉमनवेल्थ का अर्थ अलग है, लेकिन उस समय कॉमनवेल्थ का मतलब ब्रिटिश साम्राज्य था और ब्रिटिश रानी कॉमनवेल्थ की मुखिया थीं। नेहरू जी को आज़ादी के बाद अंग्रेज़ों और उसकी परंपरा से बहुत लगाव था। 1946 में भारत के प्रधानमंत्री बनने से पहले वे ब्रिटिश विरोधी थे। जब भारत एक हज़ार नौ सौ बासठ का चीन युद्ध हार रहा था, तब नेहरू ने मार्गदर्शन के लिए लॉर्ड माउंटबेटन से सलाह लिया था। इतना ही नहीं, बल्कि नेहरू जी के निमंत्रण पर लॉर्ड माउंटबेटन मई एक हज़ार नौ सौ में भारतीय सेना के पुनर्निर्माण सुदृढ़ीकरण की योजना तैयार करने के लिए भारत आए थे। यह अक्सर कहा जाता है कि लॉर्ड माउंटबेटन ने तत्कालीन ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लेमेंट एटली की मदद से नेहरू को कश्मीर विवाद के लिए संयुक्त राष्ट्र में जाने के लिए राजी किया, जब भारत को पहले कश्मीर युद्ध में बढ़त मिली हुई थी। इसलिए शायद नेहरू सरकार ने ब्रिटिश राजा की मूर्ति को हटाने के बारे में कभी नहीं सोचा। एक हज़ार नौ सौ पैंसठ में कुछ भारतीयों ने ब्रिटिश राजा की प्रतिमा के साथ तोड़ फोड़ किया और मांग किया कि नेताजी की प्रतिमा लगी जाए। आशंका जताई जा रही थी कि इस तरह की और भी घटनाएँ हो सकती हैं। फिर भारत सरकार मूर्ति को हटाने के बारे में सोचने लगे। तब भारतीय प्रधानमंत्री शास्त्री जी की मृत्यु हो गई, लेकिन इंदिरा गांधी सरकार ने एक हज़ार नौ सौ अड़सठ में मूर्ति को हटा दिया। ब्रिटिश राजा की प्रतिमा को दिल्ली के कोरोनेशन पार्क में रखा गया था। कांग्रेस सरकार वहाँ गांधी जी की प्रतिमा स्थापित करने के बारे में गंभीरता से सोचा, लेकिन योजना कभी अमल में नहीं आई। अब मोदी सरकार ने उस स्थान पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा स्थापित करने का निर्णय लिया है। दिल्ली के कोरोनेशन पार्क में लगी ब्रिटिश राजा की मूर्ति। चित्र स्रोत, द टेलीग्राफ. हमें यह याद रखना चाहिए कि कोई भी स्वाभिमानी, खुददार और सही मामले में स्वतंत्र राष्ट्र अपनी राजधानी में सबसे महत्वपूर्ण स्थान पर अपने पूर्व औपनिवेशिक राजा की मूर्ति को बर्दाश्त नहीं कर सकता है। लेकिन यह वो देश है जहाँ की सेड डी आकें और शहर औरंगज़ेब और खिलजी जैसे बर्बर लोगों के नाम पर रखा जाता है। ये देश के लिए गौरव की बात है कि इंडिया गेट पर अब नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा होगी।